Hello warriors, welcome back to your YouTube channel. This session is especially dedicated to, I think if I'm not wrong, that student is Sushant Tiger. भैया मैं आपसे डर गई हूँ, आपने <laughs> बड़े मैसेजेस भेजे हैं कि मैम वेरी बैड, आप CHSL के 2024 के पेपर नहीं सॉल्व करा रहे हैं। तो आपकी रिक्वेस्ट पर, इनफैक्ट बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट पर कराना भी था, ठीक है। तो लाइव तो नहीं ले पाएंगे हम, लेकिन CHSL 2024 के पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। जितना हमसे होगा एग्जाम से पहले उतना हम करेंगे, जितना आपके पास है उसका फायदा उठाओ। तो क्वेश्चन नंबर वन है बच्चों, बहुत जल्दी जल्दी करेंगे। Passengers started behaving violent when they were asked to leave the bus station. तो देखो यहाँ पूछ रहा है किस पार्ट में एरर है। पैसेंजर्स स्टार्टेड बिहेविंग, ये बिहेविंग वर्ब है, ठीक है। अब ये जो वर्ड है ना वायलेंट, ये इनके बिहेव करने का क्या बता रहा है भाई, मैनर बता रहा है, ठीक है। और जो मैनर बताता है वो क्या होता है, कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है, एडवर्ब होता है, ठीक है। मैनर बताने का काम एडवर्ब होता है। जैसे कोई बोलता है तो कैसे बोलता है, पोलाइटली बोलता है। किसी ने गाना कैसे गाया, ब्यूटीफुली गाया। किसी ने प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया, पेशेंटली किया। कोई कैसे बोलता है, कामली बोलता है, सॉफ्टली बोलता है, ठीक है। तो ये जितने भी वर्ड्स हैं वो सब क्या है, मैनर बता रहे हैं। तो उनके बिहेव करने का मैनर चाहिए, जबकि ये तो एडजेक्टिव दे दिया, इसको क्या बनाना है, मुझे एडवर्ब बनाना है। इसको क्या बनाना है, एडवर्ब बनाना है। तो ये हो जाएगा वायलेंटली। वायलेंटली मतलब widely, this would be correct. तो किस पार्ट में एरर हो जाएगी, थर्ड में। वायलेंट की जगह आना चाहिए वायलेंटली, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। The couple preferred to walk until the last house of the town. देखो बच्चों इसमें जो गलती है, प्रेफर्ड के साथ इन्फिनेटिव आता है, प्रेफर्ड के साथ, प्रेफर के साथ नाउन प्लस नाउन का कॉम्बिनेशन भी होता है, जेरंड और जेरंड का भी होता है, और प्रेफर के साथ प्रीपोजिशन टू आता है, प्रेफर के साथ इन्फिनेटिव भी आता है। अगर इन केस दूसरा इन्फिनेटिव जोड़ना भी है तो बीच में रादर देन का यूज होता है, ठीक है। वो सब चलो देखेंगे हम बाकी दूसरे टॉपिक्स में। तो इसमें तो कोई गलती नहीं है, the couple सही है, प्रेफर टू वॉक भी सही है, ठीक है, ऑफ the town में भी कोई गलती नहीं है। मुझे इस पार्ट में एरर लग रही है अनटिल the last house. और वो ये कह रहे हैं कि वो जो दंपति थे वो प्रेफर करते थे टाउन के आखिरी घर तक, आखिरी घर तक वॉक करने का। तो बच्चे यहाँ जो अनटिल वर्ड है ना, ये जो अनटिल वर्ड है, अनटिल आता है बच्चों टाइम के लिए, टाइम के लिए। जैसे मान लीजिए आपने कहा we will stay here, हम यहाँ ठहरेंगे, we will stay here until she comes back, जब तक वो वापस नहीं आ जाती। तो बच्चे जो अनटिल है ना वो ऑटोमेटिकली आपको नेगेटिव सेंस देता है, जबकि इसमें नॉट कहीं नहीं लगाते हम। तो जब तक कि वो वापस नहीं आ जाती हम यहीं पे वेट करेंगे, हम यहीं रुकेंगे, है ना। अनटिल का यूज आप घर के लिए थोड़ी कर दोगे। ये जो लास्ट हाउस है तो ऑर्डर बता रहा है, है ना, आखिरी घर बता रहा है। तो बच्चों यहाँ पे अंटिल की जगह यूज करेंगे आप up to, up to the last house. तो आपको ये ध्यान रखना है, until is used to denote time and up to is used to denote the end point of something. जैसे मान लीजिए आप कहते हैं, आपने बोला I have read, I have read up to 20 pages of the book, कि मैं इस किताब के 20 पेजेस तक पढ़ चुका हूं। तो यहाँ पे अप टू का यूज कर रहे हैं, अंटिल का नहीं होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। Select the sentence in the future tense. मुझे इन चारों में से वो सेंटेंस चूज करना है बच्चों जो फ्यूचर टेंस डिनोट करेगा। तो have been करता नहीं है, शुड बी भी नहीं करता, could be भी नहीं करता। सिंपल सा, I will be 25 next Sunday, अगले संडे को मैं 25 साल का हो जाऊंगा, ठीक है। I am down with her complaints, ठीक है। अंडरलाइन फ्रेज जो है गिवन सेंटेंस में उसको इनकरेक्टली यूज किया है, तो बट इसमें देखना है हमें सही क्या होगा। पास्ड आउट विद होगा, फेड अप विद होगा, हेल्ड डाउन विद होगा या लुक डाउन विद होगा, ठीक है। तो पास्ड आउट विद का मतलब होता है फेंट हो जाना या कॉन्फिडेंस या कॉन्शियसनेस लूज कर देना, ठीक है, लूज कॉन्शियसनेस मतलब फेंट हो जाना, फेंटेड, ठीक है, मूर्छित हो जाना, चेतना चली गई है, टू लूज, लूजिंग कॉन्शियसनेस, ठीक है। फेड अप विद का मतलब होता है बच्चों you are bored और अनहैप्पी, you are bored और unhappy with something, unhappy with something. आप ऐसा तब भी करते हो जब आप कहते हैं कि भाई मैं थक चुका हूं अब ये काम कर, करते करते, तो आप कह सकते हैं I am, I have become tired of, या फिर आप कह सकते हैं I am tired of this monotonous job, है ना। हेल्ड ऑन विद का मतलब होता है, uh, बीइंग फिजिकली रिस्ट्रेन्ड, ठीक है, बीइंग फिजिकली रिस्ट्रेन्ड, शारीरिक रूप से कहीं पर, uh, फिजिकली रिस्ट्रेन, रोक देना, स्टॉप फ्रॉम मूविंग, किसी को मूव करने से रोक देना। और लुक डाउन विद का मतलब होता है जैसे आप कहते हैं किसी को, किसी की इंसल्ट करना है ना, डिसडेन करना या डिसअप्रूव करना, इंसल्ट करना। और ये यूज कैसे होता है देखो, विद तो नहीं आता इसके साथ, एक्चुअली विद नहीं आता, ये यूज होता है लुक डाउन ऑन समबडी, Look down on somebody, किसी को नीचा दिखाना, ठीक है। लुक डाउन ऑन समबडी, किसी को नीचा दिखाना। जैसे आपने कहा कि her friends usually look down on her because she belongs to a poor family, क्योंकि वो गरीब परिवार से बिलोंग करती है इसलिए उसको इंसल्ट करते हैं, उसको डिसडेन करते हैं, डिसरेस्पेक्ट करते हैं, नीचा दिखाते हैं, ठीक है। अब आप कह रहे हैं I am down with her complaints, मैं उसकी शिकायतों से क्या हो चुका हूँ, चेतना रहित हो चुका हूँ क्या, या परेशान हो चुका हूँ, बिल्कुल टायर्ड हो चुका हूँ, या फिर रिस्ट्रेन हो चुका हूँ, नॉट मूविंग, हिल नहीं पा रहा हूँ, इंसल्ट में नहीं। यहाँ पे अप्रोप्रिएट बैठ रहा है मीनिंग के अकॉर्डिंग फेड अप विथ, है ना। आप फेड अप विथ का यूज हर उस केस में कर सकते हैं जब आप किसी चीज से बस पक चुके, परेशान हो चुके, ठीक है। मैं तुम्हारी इन कंप्लेंट से फेड अप हो चुका हूँ, परेशान हो चुका हूँ। ये अब हमारा एक क्लोज टेस्ट है बच्चों, ठीक है, इसको देख लेते हैं। As Paul was dash his supper, तो बच्चों सपर होता है last meal of the day, last meal of the day, दिन का जो आखिरी भोजन होता है। कई बार हम डिनर करने के बाद भी छुटर पुटर थोड़ा बहुत खा खा लेते हैं सोने से पहले, तो overall last meal of the day है। तो as Paul was dash his supper, तो सपर को क्या करेगा भाई, ईट ही तो करेगा, यहाँ पे कुछ ऐसा है ही नहीं, ईट करेगा, खाएगा, है ना। क्यों, देखो ग्रेज तो चरना होता है, जैसे चारा चरती है गाय भैंसे, तो पशुओं के लिए यूज होगा, है ना। फीड का मतलब होता है किसी को खाना खिलाना, भोजन खिलाना, फीड करना, भोजन खिलाना, जैसे माएँ अपने बच्चों को फीड करती हैं, ठीक है। और चर्न, चर्न का मतलब होता है हिलना डुलना, टू मूव, चर्न होता है टू मूव। जैसे कई बार देखो मूव किस किस केस में हो सकता है, जैसे आप कहते हैं my stomach, my stomach, stomach is churning या स्टमक चर्न्स, आप प्रेजेंट सिंपल का यूज कर लें। तो अगर पेट में बड़ी उथल पुथल सी होती है, ठीक है, अच्छा सा नहीं लगता, अनईजीनेस होती है, उस केस में भी आप लोग कह सकते हैं पेट में कुछ गड़बड़ हो रही हो रही है, माय स्टमक चर्न्स। या फिर सिंपली भी आप किसी चीज के मूव करने के लिए, हिलने डुलने के लिए चर्न का यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आ, पानी, पानी बहुत हिल रहा डुल रहा है तो चर्न कह सकते हैं, ओके। तो ये तीनों तो आएंगे नहीं, सपर को वो खाएगा इसलिए ईट आ जाएगा। आगे देखते हैं, आंट जेनी, एक आंटी है, जेनी नाम है उनका, dash him questions that have been full of deceit, deceit मतलब धोखा, ठीक है, and had a very deep meaning for, क्योंकि she wanted to trap him, क्योंकि वो उसको क्या करना चाहती थी, ट्रिक करना चाहती थी, धोखा करना चाहती थी, ओके। तो क्या है, Aunt Jenny demanded him questions. देखो क्वेश्चंस को क्या किया जाता है, क्वेश्चंस को तो आस्क किया जाता है, पूछा जाता है, है ना, डिमांड नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे बहुत इजी है, डिमांड नहीं होगा, अलाउ नहीं होगा और सबमिट भी नहीं करते, आप क्वेश्चन पूछते हो, ठीक है। इट सीम्ड एज इफ, ऐसा प्रतीत हो रहा था, एज इफ मतलब मानो कि, ऐसा प्रतीत हुआ मानो कि she was endowed with, endowed with का मतलब होता है सुसज्जित, सुसज्जित होना, ठीक है, या हैविंग, हैविंग अ टैलेंट और features, having a particular feature और क्वालिटी। इसका मतलब ही क्या होता है, हैविंग अ पर्टिकुलर फीचर और क्वालिटी। अगर कोई व्यक्ति किसी पर्टिकुलर फीचर, विशेषता या क्वालिटी से सुसज्जित है तो आप यूज कर सकते हैं endowed with, endowed with honesty, endowed with a very beautiful heart, ठीक है, मतलब उससे किसी टैलेंट या क्वालिटी से सुसज्जित होना। Endowed with dash which could hunt for dark and mysterious tact. तो ऐसा लग रहा था मानो कि उसके अंदर क्या है भाई, she was endowed with technique, purpose, talent और वीकनेस। देखो वीकनेस तो, वीकनेस की तो कहीं बात नहीं हो रही, और पर्पस भी नहीं है। टेक्निक किसी पर्टिकुलर काम को करने की एक तकनीक होती है, है ना, टेक्निक नहीं, उसको पास एक टैलेंट था। क्योंकि देखो क्या बात हुई पिछले, जब हमने इस पैसेज को स्टार्ट किया कि आंट जो है, आंटी जो है, वो पॉल से कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस पूछ रही थी जिसमें ऐसा लग रहा था कि वो उसे धोखा देने की कोशिश कर रही है, डिसीटफुल क्वेश्चंस थे, ठीक है, तो डिसीटफुल क्वेश्चंस थे, तो मतलब उसके अंदर ये क्या था, टैलेंट था ये सब करने का। तो टैलेंट यहाँ पर आ जाएगा आपका आंसर, टैलेंट, ठीक है। Which could hunt for dark and mysterious tact. Okay, she asked, अब उसने क्या पूछा, did you now not want to swim Paul, क्या अब तुम स्विम नहीं करना चाहोगे पॉल, उसने पूछा। Did you now, ठीक है दोबारा आ गया है। पॉल फेल्ट एंड अनकंफर्टेबल। अब पॉल को इन सब इस तरह के डिसीटफुल क्वेश्चन से अनकंफर्टेबल क्या हो रहा था, ड्रॉप हो रहा था, गिरावट आ रही थी क्या, नहीं, व्यू था नहीं, गैस था नहीं, सस्पिशन, क्योंकि पूरे पैसेज में बात ही किसकी हो रही है भाई, डाउट और मिसट्रस्ट की बात हो रही है ना, इसी वजह से तो उसको डिस्कम्फर्ट और अनईजीनेस फील हो रहा था, तो उसको शक, सस्पिशन मतलब शक फील हो रहा था, ठीक है, uncomfortable suspicion. He dash Aunt Jenny's face, however it informed him nothing. हालांकि देखो क्या किया उसने, ही ने आंट जेनी के फेस को चेज किया, रफल किया, सर्च किया या परस्यू किया। तो भाई चेज करने का मतलब होता है पीछा करना, चेज तो हो गया पीछा करना, ठीक है, और रफल्ड का मतलब होता है परेशान करना, परेशान करना। अब आपको याद आ रहा है अगर आपने वोकैब की क्लासेस ली थी, अगर व्यक्ति परेशान नहीं होता किसी की मृत्यु से, किसी फेलियर से, असफलता से, छोटे मोटे दुख से परेशान नहीं होता, तो वो कैसा होता है, अनरफल्ड, अनफ्लैपेबल, सैंगफ्वा, ये सारे वर्ड्स याद है आपको, तो परेशान नहीं होता, रफल। अच्छा उल्टा पुल्टा करना भी होता है रफल का मतलब, जैसे आप, आप क्या, आपने क्या किया, अपनी बहन के बालों को खराब कर दिया, ठीक है, उल्टा पुल्टा कर दिया, तो रफल उस केस में आ सकता है। अब सर्च, खोजा, हाँ कुछ ना कुछ तो खोजने की कोशिश की, खोजा, है ना। देखो परसी को एक मतलब तो होता है मनाना, है ना। और try, try to achieve something, जैसे you pursue a career, दो मीनिंग होते हैं इसके। ट्राई टू अचीव समथिंग, आपने कहा I am trying to pursue a good career in banking sector, मैं ट्राई कर रहा हूँ बैंकिंग सेक्टर में एक अच्छा करियर अचीव करने की, तो उस केस में भी आप परस्यू, जैसे कहते हैं कि I am pursuing my B Com second year. और दूसरा एक परस्यू है मनाना, ठीक है, किसी व्यक्ति को मनाना। तो सेंड, पूरे पैसेज के मीनिंग के अकॉर्डिंग ही ने क्या किया, सर्च करने की कोशिश की, क्योंकि सस्पिशियस तो माहौल था ही सारा, डाउटफुल था, सब कुछ डिसीटफुल था, लेकिन however it informed him nothing, लेकिन उसके फेस ने उसको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी कि ये सब चल क्या रहा है। So he said no ma'am, उसने मना कर दिया, नहीं मैं कोई स्विमिंग विमिंग नहीं करना चाहता। तो ये आंसर हो जाएगा आपका थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। This is best book for children to read. अब आपको पता है ये आपकी सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री से पहले आर्टिकल द का प्रयोग होता है। साथ साथ आपको ये भी बता दूं, सुपरलेटिव डिग्री तो होती ही है, सुपरलेटिव डिग्री हो गई। आपके पास जितने भी ऑर्डिनल्स होते हैं, ऑर्डिनल्स जैसे कौन कौन से वर्ड्स हो गए, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, ठीक है, फोर्थ, फिफ्थ, ये सारे आ जाएंगे, और नेक्स्ट आ जाएगा, लास्ट आ जाएगा, और ओनली। इन सारे शब्दों से पहले भी आर्टिकल the का यूज होता है। जैसे you are the fifth person to ask me the same question, ठीक है, he was, he was the next student to, uh, attend the session, I was the only person in the concert, ठीक है। तो इससे पहले द आना चाहिए। This is the best book, ये हो गया आपका answer, this is the best book for children to read. The realtors of the new venture sold plots like hot cakes. ये हमने इडियम्स वाली क्लासेस में भी किया था। रियल्टर्स होते हैं आपके एजेंट्स होते हैं जो मकानों को, प्रॉपर्टी को खरीदने बेचने में मीडिएटर का काम करते हैं। न्यू वेंचर का जो एजेंट था उसने प्लॉट्स को बेचा लाइक हॉट केक्स। अब चर्च के बाहर ना हॉट केक्स बिकते थे। अब हॉट केक, क्योंकि हॉट केक इसका नाम है तो गर्मा गर्म ही खाया जाता है। वो इतनी तेजी से बिका करते थे वहां पे कि वो हॉट केक्स ठंडे भी नहीं होते थे, उससे पहले बिक जाते थे। तो मतलब इनके बिकने की फ्रीक्वेंसी कैसी थी, बहुत ज्यादा, रैपिडली, बहुत ज्यादा। तो क्या होगा अभी, इनोवेटिवली क्या नहीं, क्विकली हाँ, quickly and in large numbers. तो अगर कोई चीज बहुत जल्दी जल्दी और लार्ज नंबर में बिक रही है तो वो कैसे बिक रही है, लाइक हॉट केक्स। आंसर हो जाएगा ये, इलीगली नहीं और विद ग्रेट डिफिकल्टी भी नहीं। Answer is 2। Black and white भी हमने पढ़ा था, इन राइटिंग या प्रिंटिंग। अगर कोई चीज लिखावट में है, प्रिंटिंग में है या फिर, अ, राइटिंग में है, प्रिंट, प्रिंटिंग में, उसको कहेंगे आप ब्लैक एंड व्हाइट, ठीक है। कभी-कभी इन पेन एंड इंक भी आता है, In pen and ink. ये भी राइटिंग के लिए आता है और ये स्टिंकी के लिए भी आता है बच्चों, थोड़ा सा ध्यान रखना। ये स्टिंकी बदबूदार के लिए, मैसी के लिए भी आता है और ये लिखावट के लिए भी आता है, इन राइटिंग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, वर्ड दे रखा है हमें ग्लोरी और उसका पूछा है हमसे विलोम शब्द एंटोनिम। तो ग्लोरी का मतलब होता है महिमा, ठीक है, ग्लोरी is महिमा, ओके। मतलब आपका क्या है, आपकी काफी एस्टीम है, हाईली रिनाउंड हो आप, आपकी नोटेबल अचीवमेंट्स है, मतलब बहुत लोग आपको जानते हैं, आपकी एक महिमा है, आपकी एक एस्टीम है बाहर, है ना। इसका ऑपोजिट ढूंढना है। शेम का मतलब क्या हो गया, शेम इज शर्म, ठीक है, शर्म, शर्म आ रही है, कुछ ऐसा काम कर दिया जिससे लज्जित होना पड़ रहा है, शेम फील करना पड़ रहा है, एम्बेरस्ड फील करना पड़ता है, पड़ रहा है। ऑनर, ऑनर क्या है भाई, ऑनर है आपकी वही एस्टीम, ठीक है, सम्मान, ऑनर is सम्मान, बहुत सम्मान है, सम्मान है मतलब क्या है, प्रेस्टीज है, ओके। और डिलाइट, डिलाइट खुशी है, तो डिलाइट के लिए हमारे पास वर्ड है भाई, बहुत आनंद है ना, आनंद है तो प्लेजर है, प्लेजर है, ग्रेटिफिकेशन है। और वो कैप की क्लासेस अगर आपने देखी है तो इससे रिलेटेड हमने बहुत सारे वर्ड्स पढ़े हैं पहले भी, प्लेजर है, ग्रेटिफिकेशन है, ठीक है। एंड ग्लटनी किसको कहेंगे आप, ग्लटनी जो बहुत ज्यादा खाता है तो पेटू है, जो बहुत ज्यादा खाता है उसके लिए हमारे पास वर्ड्स क्या क्या है भाई, जो बहुत ज्यादा खाता है एक तो वो वोरेशियस है, खूब खाता है। वोर जो वर्ड है यहाँ पर आपका जो रूट वर्ड है ना बच्चों, वोर है, वोर का मतलब होता है टू ईट, इसीलिए हर्बीवोर, कार्निवोर ये वाले वर्ड्स होते हैं, ओमनीवोर। तो वो वोरेशियस है और गवर्नमेंट है, G O U R M A N D, ठीक है, गवर्नमेंट है जो बहुत खाता है। और गॉबलर भी है, जी से ही याद कर लेना इनको, गॉबलर, ठीक है, ग्लटनी, वोरेशियस, गवर्नमेंट और गॉबलर। तो फिर कॉबलर क्या होता है, कॉबलर तो मोची होता है, ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना, कॉबलर मोची होता है, ठीक है। चलो अच्छा, फिर याद करने की कोशिश करो, जो बहुत ज्यादा खाता है तो फिर वो क्या करता होगा भाई, वो बिंज ईटिंग करता होगा, खूब खाता है तो वो बिंज ईटिंग करता होगा। और बहुत ज्यादा खाने का जो डिसऑर्डर होता है उसे क्या कहते हैं, बुलीमिया कहते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा intense desire to eat food. और इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, इसका, इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया मतलब कम खाने की सनक, कम खाने की सनक। Why? Because the person is afraid of getting fat. उसे ऐसा लगता है मैं मोटा ना हो जाऊं, कम खाऊंगा, ठीक है, बहुत कम खाता है। या फिर होता है ना कई बार एग्जाम से पहले पेट में कुछ होता है, भूख नहीं लगती, गोल गोल घूमता है, डर लगता है, तो इंसान कम खाना शुरू कर देता है एग्जाम टाइम में, वो भी क्या है, एनोरेक्सिया, एक प्रकार का डर है खाना नहीं खाने का। इससे वर्ड याद करेंगे बच्चों, अगर ये एनोरेक्सिया है तो एमनेशिया क्या होता है, एमनेशिया होता है मेमोरी लॉस, मेमोरी लॉस, ठीक है, एमनेशिया इज मेमोरी लॉस। जैसे आपने कहा कि after that major accident he has been suffering from amnesia for last two years, दो साल से वो उसको उसकी याददाश्त जो है वो चली गई है, मेमोरी लॉस हो गया है, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ से आपने ओनर याद किया। अब आप याद करो ऐसा व्यक्ति जिसका बहुत सम्मान है सोसाइटी में, उसके लिए कौन कौन से वर्ड्स पढ़े थे हमने? वो वेनरेटेड है, है ना, वो एस्टीम्ड है, इलस्ट्रियस है, रिवर्ड है, डिस्टिंग्विश्ड है, है ना, बाकी एमिनेंट है, ठीक है, और फेमस है, रिनाउंड है, और लाइनाइज्ड भी एक वर्ड याद रखेंगे आप। लाइनाइज्ड बेसिकली एक्टर वगैरह के लिए बहुत बार यूज होता है न्यूज़पेपर में। आइन लाइनाइज्ड मतलब पब्लिक अटेंशन, एक्टर वगैरह क्या करते हैं, बहुत पब्लिक अटेंशन अटेन करते हैं, ठीक है। तो ग्लोरी का मुझे एंटोनिम चाहिए था, ये महिमा है, तो ये सब तीनों, ये दोनों पॉजिटिव वर्ड्स हैं, इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है, तो शेम इसका क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। The skunk had a conspicuous spinal stripe. बच्चों स्कंक एक तरीके का कैट की तरह का अमेरिकन मैमल होता है जिसमें कुछ स्ट्राइप्ड फर्स फर होते हैं, black and white spinal stripe की बात हो रही है यहाँ पे। कॉन्स्पिक्यूअस का मतलब हमने क्या देखा था भाई, कॉन्स्पिक्यूअस है इजीली नोटिसेबल, मतलब ये क्या है, ऑब्वियस है, ऑब्वियस है, स्पष्ट है ना, स्पष्ट है, इसलिए क्या हो जाएगा, एक्सप्लिसिट हो जाएगा। इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, इम्प्लिसिट, हिडन, कंसीडेड, ये हो जाएगा। अब ये तो क्या है, नोटिसेबल है, इसका क्या देखना था हमें, सब्स्टिट्यूट ही देखना है, तो भाई नोटिसेबल हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, क्योंकि वो क्लियर है, ऑब्वियस है। अब ऑब्स्क्योर, ऑब्स्क्योर जो वर्ड है इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया अनसर्टेन और वेग। जो ऑब्स्क्योर है वो तो वेग है, कुछ दिखता ही नहीं है, अस्पष्ट है, अस्पष्ट इसलिए अनसर्टेन है। कनेक्ट करो, जो अनसर्टेन है मतलब एम्बिग्यूअस है, है ना, क्योंकि अनसर्टेनिटी है तो एम्बिग्यूअस हो जाएगा, और एब्स्ट्रूज हो जाएगा, डूबियस हो जाएगा, डूबियस हो जाएगा। मतलब इन सभी वर्ड्स का यूज आप तब करते हैं जब किसी तरीके की अस्पष्टता है, ठीक है, क्लैरिटी नहीं है, वेगनेस है। वेग से याद कर लो वो सारे वर्ड्स। वेदर के लिए आपको बताया था कि वो हेजी है, मिस्टी है, ठीक है, वो सारे वर्ड्स आ जाएंगे। क्लाउडी है, नेब्यूलस है। चार्मिंग, चार्मिंग किसके लिए आता है, कुछ ऐसा जो बहुत ही डिलाइटफुल है, एकदम बढ़िया, शानदार है, आपका मन मोह लेगी, डिलाइटफुल है, रेविशिंग है, बहुत सुंदर है, ठीक है। बाकी वो कैप्टिवेटिंग आ जाएगा, मेस्मराइजिंग आ जाएगा, डिलाइटफुल आ जाएगा, अपीलिंग आ जाएगा, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे यहाँ पे।
जो चार्मिंग है वो डिलाइटफुल है, अपीलिंग है, है ना, वो सारे वर्ड्स वो क्या आपकी क्लास में जो हमने देखे थे, स्पेल बाइंडिंग है, कैप्टिवेटिंग है, मेस्मराइजिंग है, इंट्रीगुइंग है, ठीक है, वो सब वर्ड्स आ जाएंगे। एल्योरिंग है। फेंट का मतलब है बच्चों यहाँ पे वीक, बहुत ही मंद, जैसे किसी ने फेक स्माइल दी, मंद, एकदम मंद और weak. He gave a faint smile, बड़ी औपचारिक स्माइल दी, मंद मंद मुस्कुराहट दी, तो नोटिसेबल हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखो बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है, would you please support me for once in your life, क्या जिंदगी में एक बार आप मेरा समर्थन करेंगे, सपोर्ट करेंगे? तो समर्थन करना, सहयोग करना। एस्टेब्लिश, आप क्या क्या एस्टेब्लिश करते हैं? You can establish a business, you can establish a rule, a law, a tradition. स्थापित करना, एस्टेब्लिश करना, स्थापित करना। रिफ्यूट, किसी चीज का खंडन करना। खंडन किस चीज का कर सकते हैं आप? किसी थ्योरी का खंडन कर सकते हैं, किसी नियम का खंडन कर सकते हैं, आप किसी स्टेटमेंट को गलत ठहरा सकते हैं कि ये फॉल्स है, तो मतलब आप क्या कर रहे हैं, उसको इनवैलिडेट कर रहे हैं, आप उसको कंफ्यूट कर रहे हैं, आप रिप्यूडिएट कर रहे हैं, ठीक है, एब्ज्योर कर रहे हो, तो खंडन करना, रिफ्यूट। ठीक है, डॉक्यूमेंट पेपर्स होते हैं जिनको आप दस्तावेज कहते हैं, डॉक्यूमेंट्स पेपर्स हैं। डिस्क्लेम करना मतलब त्यागना, त्याग देना। अब त्यागना के लिए हमारे पास वर्ड्स है ना भाई, अबेंडन है, रिलिंक्विश है, ठीक है, फोरसेक है, रिनाउंस है, ठीक है, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे। तो बच्चों रिनाउंस अगर त्यागना है तो फिर आप ये भी ध्यान रखना कि डिनाउंस क्या है। डिनाउंस क्या बताया था आपको? क्रिटिसाइज, आलोचना करना, क्रिटिसाइज है। और कास्टिगेट, कास्टिगेट वर्ड याद रखेंगे, कंडेम याद रखेंगे, ठीक है, चेस्टाइज याद रखेंगे। चेस्टाइज, ये सारे वर्ड्स किसके लिए आते हैं? Chastise, condemn, denounce, criticise, castigate, ये सब आलोचना करने के लिए। एस्पर्शन, फल्मिनेशन, कैलमनी, याद है सारे वर्ड्स आपको हमने वोकैबुलरी की क्लास में सारे किए हैं। तो पूछा था हमसे सपोर्ट का एंटोनिम, यहाँ समर्थन है, स्थापित करना रिलेटेड नहीं है, दस्तावेज नहीं है, त्यागना नहीं, खंडन करना। अगर आप भाई किसी का सपोर्ट करने की बात करें, मतलब अब तक आप उसको क्या करते आओ, उसका खंडन करते आए हो, उसको गलत ठहराते आए हो, इसलिए इसका ऑपोजिट हो जाएगा रिफ्यूट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ड हमसे पूछा है बच्चों ट्राइवियल। ट्राइवियल का मतलब होता है बहुत बहुत तुच्छ, छोटा, नगण्य, जिसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। ठीक है, तो अगर कोई वैल्यू नहीं है तो वो इनसिग्निफिकेंट होगा, इनसिग्निफिकेंट होगा और ट्रिफलिंग होगा। जैसे आप कह सकते हैं कि हमारे पड़ोसी बहुत ही ट्रिफलिंग, बहुत इनसिग्निफिकेंट और ट्राइबल इश्यूज पर लड़ते हैं। इसका हमें बताना है बच्चों एंटोनिम, ठीक है, एंटोनिम बताना है। जो वेन होता है ना बच्चों, वो अभिमानी होता है। तो अभिमानी के लिए हमारे पास वर्ड्स क्या क्या है? सुपरसिलियस, सुपरसिलियस है। और कैसा है वो? अभिमानी है तो हॉटी है। ये सब वैसे हम क्लासेस में पढ़ चुके हैं। हॉटी है, एरोगेंट है, वो एरोगेंट है और ह्यूबरिस्टिक है और कंसीटेड है, है ना, पॉम्पस है। और क्या क्या हो सकता है भाई? नार्सिसिस्टिक है, इंपीरियस है। ये सब अभिमानी जो सामने वाले को कुछ नहीं समझते, छोटा समझते हैं, इंफीरियर समझते हैं, इसलिए अभिमानी है। देखो बच्चों, सुपरसेलियस तो क्या है? अभिमानी है। तो फिर आप याद करने की कोशिश करो, सुपरफिशियल क्या था? जो ऊपर ऊपर से था, सतही था, तो स्केची था, कर्सरी था, जिसका ऑपोजिट हो जाएगा कॉम्प्रिहेंसिव, डिटेल्ड हो जाएगा, है ना। और सुपरफ्लुअस क्या था? सुपरफ्लुअस था अननेसेसरी, रिडंडेंट, एक्स्ट्रा, सरप्लस, जिसकी कोई जरूरत नहीं है। ओके, तीनों वर्ड्स को एक साथ याद करेंगे। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट एसेंशियल। जो बच्चों एसेंशियल है वो तो बहुत जरूरी है, इसलिए वो कैसा है? वो फंडामेंटल है। अब उसके बिना तो काम नहीं चल सकता ना, इसलिए वो रूडिमेंटरी है। और वो बहुत जरूरी है, इसलिए आप कह सकते हैं वो क्रूशियल भी है, है ना, क्योंकि वो एसेंशियल है, क्रूशियल है। क्रूशियल है तो वो क्रिटिकल भी होगा और बेसिक भी होगा। और इतना जरूरी है तो वो अनअवॉइडेबल है, है ना, उसको अवॉइड नहीं किया जा सकता। अनअवॉइडेबल है मतलब इनएविटेबल है, बहुत अवश्यंभावी, जरूरी है, उसके बिना काम चल नहीं सकता। जो लायबल है बच्चों, तो वो तो आंसरेबल होगा ना। आप लायबल हो, आप उसके लिए जिम्मेदार हो, तो आप आंसरेबल हो, जवाब दो। आंसरेबल तो हो तो आप अकाउंटेबल हो, जैसे आप सरकार को अकाउंटेबल ठहरा सकते हो, है ना। आप आंसरेबल हो, अकाउंटेबल हो, रिस्पॉन्सिबल हो ना उस चीज के लिए, जवाबदेही है, मतलब आप, आपको जवाब देना पड़ेगा। कोई चीज लेविश है तो बहुत महँगी है, मतलब बहुत पैसा खर्च किया है तो रिच है, ओप्यूलेंट है, खूब पैसा खर्च किया है तो लग्जरियस है। तो लेविश होटल हो सकता है, लग्जरियस होटल हो सकता है, ऑप्यूलेंट डिनर हो सकता है, मतलब खूब पैसा खर्च करके आपने वो, आ, वो चीज ली है, खाना खाया है। या फिर आप कहें सम्पचुअस, सम्पचुअस डिनर, बहुत महँगा डिनर, ठीक है। अब सम्पचुअस वर्ड को पकड़ लो जरा। सम्पचुअस वर्ड का मतलब क्या है? जो बहुत महँगा है। तो फिर जरा आगे देखो, ये सम्पचुअस है तो फिर स्क्रम्शियस क्या होगा?
स्क्रम्शियस, स्क्रम्शियस है भाई डिलेक्टेबल, है ना। अब जो डिलेक्टेबल है वो क्या है? डिलीशियस है। और क्या है? पैलेटेबल, है ना। और क्या है? सुक्यूलेंट, सक्यूलेंट और लशियस और टूथसम। इन सब का यूज हम किसके लिए कर रहे हैं? जो बहुत स्वादिष्ट है, ठीक है, पैलेटेबल है, सक्यूलेंट, रसीला, ये दोनों तो रसीले के लिए यूज होते हैं। ओवरऑल क्या है भाई? बहुत अच्छा लग रहा है, टेस्टी है, इन सब का मतलब है स्वादिष्ट। ये सब स्वादिष्ट है, ये सब स्वादिष्ट है। तो इनसिपिड क्या होगा? इनसिपिड होता है फीका, टेस्टलेस, ठीक है, इनसिपिड फीका, टेस्टलेस, जिसमें कोई टेस्ट नहीं है। फिर अपन क्या करते हैं, हम मिलते जुलते वर्ड्स को पकड़ लेते हैं। यहाँ पे वर्ड आ रहा है लशियस, है ना, तो हमने वर्ड पढ़ा था लेस्किवियस, लेस्किवियस एक वर्ड पढ़ा था, इसी से देख लो लेस्किवियस। अब जो लेस्किवियस है वो तो नीच है, नीच है तो जो लेस्किवियस है वो ल्यूड है, ठीक है, वो लीचरस है, लीचड़ है। लीचरस को कैसे याद कराया था? जो लीचड़ है वो लीचरस है, और वो कैसा है? निफेरियस है, है ना, और वो डिबाउच्ड है। मतलब ये सारे वर्ड्स एविल, एविल के लिए, दुष्ट, नीच, ऐसे व्यक्तियों के लिए यूज होंगे जो विलासितापूर्ण जीवन जीते हैं, ठीक है, जो लस्टफुल लाइफ जीते हैं, डिबाउच्ड और सेलेशियस, जो लस्टफुल लाइफ जीते हैं, लस्टफुल, है ना, और सेलेशियस भी हो जाएगा। ओके, अब ये तो सेलेशियस है, तो फिर याद करो बच्चों सेगेशियस क्या होता है? जो सेगेशियस होता है वो समझदार होता है, इसलिए वो जुडिशियस होगा, वो वाइस होगा, वाइस होगा, प्रूडेंट होगा, समझदार, ठीक है, केयरफुल होगा। ओके, और क्या होगा भाई? एस्ट्यूट होगा, श्रूड होगा, चालाक है, ठीक है। इस तरीके से आप वर्ड्स को याद कर सकते हैं। ओके, एस्ट्यूट हो गया, और आप ले सकते हैं डिसर्निंग, सेपिएंट, परस्पिकेशियस, इसी के लिए डिसर्निंग, सेपिएंट और परस्पिकेशियस। ये सारे के सारे वर्ड्स किसके लिए आते हैं? जिसका दिमाग बहुत चलता है, जो बहुत चालाक है, समझदार है, परस्पिकेशियस। आप चाहो तो इसको और आगे देख सकते हो। देखो ये परस्पिकेशियस है, तो फिर देखो प्रीकैरियस क्या था, वो परस्पिकेशियस है, ये प्रीकैरियस है। प्रीकैरियस क्या है? कुछ ऐसा जो बहुत रिस्की है, इसलिए कैसा है? डेंजरस है, है ना। और जो डेंजरस है वो क्या है भाई? मीनेसिंग है, मीनेसिंग है, पेरिलस है, पेरिलस है, ट्रीचरस है, डेंजरस है, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे। ठीक है भाई, बहुत ज्यादा खींच दिया इसको हमने, आगे देखते हैं। आंसर हो गया था कि हमारा इसमें ट्राइवल का हमें एंटोनिम ढूंढना था। अब जो ट्राइवल है वो तो इंपॉर्टेंट ही नहीं है, लेकिन एसेंशियल तो इंपॉर्टेंट है, इसका ऑपोजिट हो जाएगा एसेंशियल, ये इसका हो गया आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड ढूंढना है बच्चों में इसमें, एनक्रोच, डेलीगेट, इल्यूजन और ऑब्टेन। तो एनक्रोच की स्पेलिंग यहाँ पर गलत है, ये इसका आंसर हो जाएगा, it should be O A C H, ये गलत हो गया ना, ए ओ लिखा है, एनक्रोच ओ ए सी एच। अब एनक्रोच का मतलब होता है अतिक्रमण करना, ठीक है, अतिक्रमण करना। डेलीगेट होते हैं प्रतिनिधि होते हैं। अब जो प्रतिनिधि होते हैं वो कौन होते हैं? आप उनको एनवॉय कह सकते हो, आप उनको रिप्रेजेंटेटिव कह सकते हो, प्रतिनिधि, ठीक है, आप उनको गो बिटवीन कह सकते हो, ठीक है, मीडिएटर भी कह सकते हो, प्रतिनिधि होते हैं, ठीक है। और ऑब्टेन का मतलब हो गया भाई अक्वायर करना, किसी चीज को हासिल करना। तो आपने अक्वायर करा, आपने अटेन करा, प्राप्त कर लिया, ठीक है, ऑब्टेन। और इल्यूजन भ्रम है, इल्यूजन भ्रम है, तो इल्यूजन के लिए हमारे पास हेल्यूसिनेशन एक वर्ड है, ये भ्रम है ना, भ्रम, हमने ये वर्ड पढ़े, हेल्यूसिनेशन, हेल्यूसिनेशन हो गया, मिराज हो गया। मिराज होता है ना, भरी गर्मी में जब आप दूर से देखते हो तो रोड पे ऐसा लगता है जैसे पानी है, जैसे जैसे नजदीक जाते जाते वो पानी हटता जाता है, तो वो केवल भ्रम होता है। तो मिराज हो गया, हेल्यूसिनेशन हो गया। और फैंटम, फैंटिज्म आप देख सकते हैं, फैंटिज्म, फैंटिज्म, ठीक है, ये वर्ड्स हो जाएंगे भ्रम के लिए, ओके। अच्छा, अभी एनक्रोच वर्ड है, एनक्रोच मतलब अतिक्रमण कर रहे हो, तो आप क्या कर रहे हो, इंट्रूड कर रहे हो, इन्फ्रिंज कर रहे हो, इसके लिए वर्ड देख लेना, इंट्रूड हो गया, इन्फ्रिंज हो गया, मतलब आप वायलेट कर रहे हो, कुछ नियम वगैरह तोड़ रहे हो, वायलेट कर रहे हो। और ट्रेसपास हो गया, किसी की बाउंड्री में घुस रहे हो मान लो, तो ये सब हो गए आपके सिनोनिम्स, ठीक है। आंसर हो गया हमारा एनक्रोच, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, question number 18, Rahul had strong pain in his stomach. अब स्ट्रॉन्ग मतलब बहुत तीव्र है ना, बहुत ज्यादा दर्द है, तो कैसा है, सिवियर पेन है। पूछा क्या था हमसे, सब्स्टिट्यूट ही पूछा है ना, हाँ सिवियर पेन है। अब जो सिवियर है उसके लिए हमारे पास वर्ड्स है भाई, एक्सट्रीमली पेनफुल है ना, वो बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, तो अक्यूट है, अक्यूट है, एक्सट्रीम है, है ना। और हम हमने पहले भी पढ़ा है हेरोइंग वर्ड हमने एक पढ़ा था, बहुत दर्द भरा, हेरोइंग, ठीक है, और एक्सक्रूशिएटिंग मतलब एकदम दिल को चीर जाए, दिल को छू जाए, ऐसा कुछ, तो बहुत ही ज्यादा एगनाइजिंग, ठीक है, बहुत दुख प्रक-, दुख, दुखी कर देने वाला, तो एक्सक्रूशिएटिंग हो गया, हेरोइंग हो गया, एक्सट्रीमली पेनफुल, ठीक है भाई। तो हाई, अब हाई तो आपको बताता है कोई चीज ऊंची है, वर्टिकल एक्सटेंट बताता है, डीप डेप्थ बताता है, गहराई, और जो स्ट्रिक्ट है वो सख्त है भाई। जो स्ट्रिक्ट है वो कौन, क्या होगा, मार्टिनेट होगा ना, जो स्ट्रिक्ट है वो मार्टिनेट है, वो हिटलर है, ठीक है, वो डिस्पोट है, ठीक है, वो टायरेंट है, वो डिक्टेटर है। ये सब कैसे हैं? ऐसे फादर जिन्होंने कह दिया कि 9 बजे के बाद घर से बाहर नहीं निकलना, तो वो हिटलर है, स्ट्रिक्ट है, मार्टिनेट है, डिस्पोट है, टायरेंट है, डिक्टेटर है, है ना। इसका ऑपोजिट ऐसे पिताजी जो कहते हैं कि बेटा खूब इंजॉय करो, अभी तुम्हारा टाइम है घूमने फिरने का, बाहर जाओ आराम से, रात को 2-3 बजे तक घर आना, ऐसे पापा कैसे हैं? लिबरल हैं। ऐसे पापा लिबरल हैं, मॉडर्न है और परमिसिव है, मतलब आपको परमिशन देते हैं। तो परमिसिव सोसाइटीज कैसी हैं? जहाँ पे हर चीज़ को एक्सेप्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो परमिसिव सोसाइटी है, परमिसिव फैमिलीज हैं जहाँ पे इन सब चीज़ों को, चेंजेस को एक्सेप्ट किया जा रहा है। जो चेंजेस एक्सेप्ट, एक्सेप्ट नहीं करता उसके लिए हमने वर्ड क्या पढ़ा था? डाई हार्ड वर्ड पढ़ा था। जो किसी भी चेंज को एक्सेप्ट नहीं करता वो ट्रेडिशनल है, डाई हार्ड। आंसर तो हमारा हो गया सिवियर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा, how can you be so joyless on hearing the news, ठीक है। जॉयलेस मतलब खुशी नहीं है, इसका एंटोनिम बताना है। अब जो जॉयलेस है वो तो कैसा है, वो तो उदासीन है, इसको तो कोई खुशी है ही नहीं, तो ये तो कैसा है, ये तो सैड है, ठीक है, ये सैड है, ये डिजेक्टेड है, ये मॉर्नफुल है, ये डोलफुल है, ये डोलोरस है, मेलानकोलिक है, डिसअपॉइंटेड है, इसको कोई खुशी नहीं है, ठीक है। जॉयलेस का हमें बताना है ऑपोजिट। तो बच्चों जो कुछ भी बीमिंग होता है ना, बीमिंग के दो मीनिंग है। बीमिंग का एक मीनिंग तो क्या है, स्माइलिंग ब्रॉडली, स्माइलिंग ब्रॉडली, बहुत अच्छे से मुस्कुराना, स्माइल के लिए आ रहा है, ठीक है, स्माइलिंग ब्रॉडली। जैसे आपने कहा she was beaming with joy after winning the award. दूसरा इसका मीनिंग होता है शाइनिंग के लिए, लाइट के लिए, है ना। तो शाइनिंग है, शिमरिंग है, ग्लिटरिंग है। दूसरा इसका मीनिंग होता है शाइनिंग है, शिमरिंग है, है ना। उसी तरीके से ग्लिटरिंग है, और जैसे तारे चमकते हैं उसके लिए आप ट्विंकलिंग कह सकते हैं, ट्विंकलिंग, ठीक है। ये सब शाइनिंग के लिए यूज हो रहे हैं, ग्लिटरिंग, शिमरिंग, शाइनिंग, ओके। चलो अब रैप्ट जो वर्ड है, रैप्ट का मतलब होता है you are completely fascinated by something. किसी चीज को सुन के, किसी चीज को देख के आप कैसे हो गए, एकदम मग्न हो गए। अब आप मग्न हो गए तो बताओ कैसे हो गए, किसी का डांस देख के आप मंत्रमुग्ध हो गए तो स्पेल बाउंड हो गए ना। आप क्या हो गए, आप फैसिनेटेड हो गए ना, आप पूरी तरीके से मंत्रमुग्ध हो गए, फैसिनेटेड हो गए, आप कैप्टिवेटेड हो गए ना, ठीक है। और आप बीविच्ड हो गए ना। तो ये सब वही सारे आपके वर्ड्स हैं। ल्योरिंग, ल्योरिंग से हमने एल्योर्ड बना लिया, स्पेल बाउंड हो गया, तो आप मंत्रमुग्ध हो गए। अब ब्लिसफुल का मतलब होता है happy, completely blissful means happy. आप कैसे हो, हैप्पी हो, ठीक है, जॉयस हो, डिलाइटफुल हो, ठीक है, आप खुश हो। तो इसके लिए वर्ड्स हमारे पास और क्या क्या थे, एक्सटेट, एक्सटेटिक था, इलेटेड था, एनरेप्चर्ड था। आप एनरेप्चर्ड हो, इलेटेड हो, है ना, एक्सटेटिक हो, ठीक है। ये सारे वर्ड्स हैं खुशी के लिए, हैप्पीनेस के लिए। और रैप्चुरस भी लिख सकते हैं, यूफोरिक भी लिख सकते हो आप, यूफोरिक, रैप्चुरस। याद कर लो भाई इनको, है ना, पूरी वो क्लास देख लो आप एक बार, एक बार की मेहनत है वो वोकैबुलरी वाली क्लास देख लो, बहुत हेल्प मिलेगी आपको उससे। जो डूबियस है बच्चों, डूबियस is doubtful, dubious का मतलब है डाउटफुल, ठीक है। जो डूबियस है वो डाउटफुल है, शक्की, मतलब जिस पर आप संदेह करते हो। जॉयलेस का एंटोनिम पूछा है तो ऑब्वियसली क्या होगा, ब्लिसफुल, इसका ऑपोजिट हो जाएगा ना। यहाँ तो ये सब सैड है, ये ब्लिसफुल, ये खुश है। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in both countries we have leaders of dash ability. मुझे यहाँ पे एक फिलअप भरना है। पावरफुल एबिलिटीज की बात कर रहे हो, ऑलमाइटी, कंपेलिंग या एक्सेप्शनल एबिलिटीज की, भाई दोनों कंट्रीज में हमारे पास जो लीडर्स हैं, नेता हैं, वो कैसी एबिलिटी वाले हैं। पावरफुल एबिलिटी होती है क्या? पावरफुल का मतलब तो होता है शक्तिशाली, ठीक है, पावरफुल is शक्तिशाली, है ना। और ऑलमाइटी कौन होता है? जिसके पास पूरी पावर होती है, पूरी शक्ति होती है, मतलब दोनों पावरफुल और ऑलमाइटी दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स है, जिसको आप कह सकते हैं सर्वशक्तिमान।
ठीक है, जैसे भगवान कैसे हैं, सर्वशक्तिमान है, तो जो सर्वशक्तिमान है वो तो उनमें सारा सामर्थ्य है, इसलिए वो ओमनीपोटेंट है, वो ओमनीपोटेंट है, वो इनविंसिबल है, उन्हें कोई हरा नहीं सकता, वो सुप्रीम है। ठीक है, अब वो सुप्रीम है इसलिए अनकॉन्करेबल है, हरा नहीं सकता ना उन्हें कोई भी। तो आप ये दोनों वर्ड्स यूज कर सकते हैं एक दूसरे के लिए। जो कुछ भी बच्चों कंपेलिंग होता है ना, वो बहुत ही कैप्टिवेटिंग होता है, क्योंकि कैप्टिवेटिंग क्यों होगा? क्योंकि वो इतना शानदार है कि आप उसमें खो गए, इसीलिए अब वो कैप्टिवेटिंग है, कंपेलिंग है। जैसे आजकल के गैजेट्स हैं, मूवीज हैं, है ना, और आपको इंटरनेट कितना कंपेल, कंपेल करता है, मतलब आपको मजबूर करता है, तो वो एल्योरिंग है, कैप्टिवेटिंग है, वो कैप्टिवेटिंग है, मेस्मराइजिंग है, वही सारे आ जाएंगे। एल्योरिंग है, टेम्पटिंग है, कंपेल मजबूर करता है आपको कि आप उसको यूज करो, है ना। अब जो कुछ भी एक्सेप्शनल है, जो एक्सेप्शनल होता है वो डिफरेंट फ्रॉम यूजुअल होता है, डिफरेंट फ्रॉम यूजुअल, अद्भुत एकदम, डिफरेंट फ्रॉम यूजुअल, सामान्य से कुछ हटके। तो दोनों कंट्रीज के लीडर्स के पास एबिलिटी कैसी है? पावरफुल और ऑलमाइटी तो होंगी नहीं, कंपेलिंग भी नहीं है, कैप्टिवेटिंग नहीं है, एक्सेप्शनल है। वैसे भी ये कोलोकेशन है कि एक्सेप्शनल एबिलिटीज होती हैं, कुछ हटके हो गया एकदम, ठीक है, थोड़ा सा हटके। नेक्स्ट देखते हैं। I begged him to reconsider the decision but he refused to yield. बच्चों यहाँ पे आपको स्पेलिंग एरर बतानी है किसमें है। The decision but सही है, I begged him सही है, he refused to yield उसने मानने से मना कर दिया, ये भी सही है। यहाँ देखो ये गलत है, रिकंसीडर, कंसीडर की स्पेलिंग में S I D E R आएगा, आंसर हो जाएगा 4। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is a general belief that the female ostrich guard the nest at night. तो बच्चों ये जो फीमेल ऑस्ट्रिच है ये आपका सब्जेक्ट है सिंगुलर, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या फिर ई एस आता है। यहाँ पे गार्ड केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो मुझे क्या देखना है यहाँ पे, वो ऑप्शन यहाँ पर अप्रोप्रिएट होगा जिसमें गार्ड हो, गार्डेड है। ठीक है भाई, टेंस यहाँ पे प्रेजेंट टेंस चल रहा है तो गार्डेड नहीं होगा, डज नहीं होगा, गार्डिंग नहीं होगा, सेकंड हो जाएगा guard the nest at night. देखो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, yesterday I ate only a only a pair of apples for my dinner. Pair का मतलब यहाँ जोड़े से है, दो एप्पल खाए डिनर में। ठीक है, पी आई ई आर ये होमोनिम का क्वेश्चन है। पी आई ई आर जो वर्ड आपको दे रखा है उस जिसका मतलब होता है यहाँ पर क्या है, बोट्स वगैरह रुकती हैं, जहाज रुकते हैं, बोट्स स्टॉप here, है ना, और माल वगैरह उतारा जाता है। ओके, ये जो पी ए आर ई है जिसका मतलब होता है पील करना, छिलका उतारना किसी फ्रूट का या वेजिटेबल का। ओके, और जो पी ई आर है जो आपका फ्रूट होता है जिसको आप नाशपाती कहते हैं, ठीक है, तो एप्पल का पेयर होगा, जोड़ा होगा, दो एप्पल्स की बात कर रहे हैं, इसलिए आंसर हो गया वन। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, the documentary explored the historical and cultural significance of the antique ruins in the region. मुझे यहाँ एक वर्ड चाहिए जो एंटीक का सिनोनिम हो, ठीक है, अप्रोप्रिएट सिनोनिम हो। जो ऑब्सोलेट होता है वो नो लॉन्गर यूजफुल, कुछ ऐसा जो कि कैसा हो गया है, पुराना, पुराना हो गया तो कैसा हो गया, ओल्ड फैशन हो गया, not in used, old fashion है, ओल्ड फैशन है, डिफंक्ट है। जैसे अब अगर हम बात करें बड़े-बड़े जो कंप्यूटर्स हैं सीपीयू वाले, वो ओल्ड फैशन हो गए, basic phone, landline phone old fashion हो गए, एसटीडी पीसीओ, इंटरनेट कैफेज, ये सब डिफंक्ट हो गए, ओल्ड फैशन हो गए, अब इनका कोई यूज नहीं है। कॉन्टेम्प्रेरी के दो मीनिंग होते हैं बच्चों, जो कॉन्टेम्प्रेरी का एक मीनिंग है वो है समकालीन, एक ही समय के, जैसे दो कवि हैं जो एक ही समय के हैं मान लो। और दूसरा इसका मीनिंग होता है मॉडर्न, दूसरा इसका मीनिंग होता है मॉडर्न। अब जो मॉडर्न है, देखो ये रहा, जो मॉडर्न है वो न्यू है, न्यू है और लेटेस्ट है, है ना, और जो एंशिएंट है वो प्राचीन है। आंसर हो गया इसका फोर। तो एंशिएंट लिख सकते हैं आप इसका substitute. And the last question for today, the little boy cried with pain, छोटा सा बच्चा दर्द के मारे चिल्लाया रोया, when he burnt his fingers. मुझे देखना है इसमें कोई गलती है क्या, तो when he burns his fingers, ये प्रेजेंट सिंपल टेंस है बच्चों, यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म पास्ट टेंस है, तो पास्ट टेंस की बात हो रही है तो बर्न्स क्यों आएगा, नहीं आएगा। While he burn his finger, पहली बात तो ही के साथ बर्न नहीं आ सकता, या तो वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी या बर्न्स आएगा, और वाइल के साथ कंटिन्यूअस टेंस आता है, ये भी नहीं होगा। As he burning, direct subject के साथ आईएनजी फॉर्म नहीं आ सकता, यहाँ बी फॉर्म भी तो होगी, is M are was were कुछ तो होगा, ये भी नहीं आ सकता, तो मतलब नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड, ये बिल्कुल ठीक है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास देखेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में।